Prithvi Shaw को लेकर भारतीय क्रिकेट के पूर्व बल्लेबाज Mohammad Kaif ने बात की है। Mohammad Kaif ने भारतीय टीम से बाहर चल रहे Prithvi Shaw को लेकर कहा है कि उन्हें डोमेस्टिक सर्किट में रन्स बनाने चाहिए। उनमें एक X-factor जरूर है। मौजूदा भारतीय टीम में कई ऐसे खिलाड़ी हैं जिन्हें भारतीय टीम में पृथ्वी के बाद मौका मिला है, लेकिन अब पृथ्वी की जगह टीम में नहीं बन पा रही है। Mohammad Kaif ने क्या कुछ कहा इस पूरे बारे में हम लोग बात करेंगे। हाल में आयरलैंड सीरीज के लिए कई खिलाड़ियों को मौका मिला, जिनमें राहुल त्रिपाठी भी एक नाम है। लेकिन इस दौरान Prithvi Shaw Team India की किसी भी फ्यूचर प्लानिंग के अंदर नजर नहीं आ रहे हैं। ऐसा भी नहीं है कि पृथ्वी का बल्ला बिल्कुल नहीं चल रहा। हाल में रणजी ट्रॉफी हो या फिर बीता IPL का सीजन, जहां पर Prithvi Shaw ने ढेर सारे रन्स बनाए। पृथ्वी की अनदेखी पर Mohammad Kaif ने उन्हें एक सलाह दे दी है। Mohammad Kaif Delhi Capitals टीम के साथ जुड़े हुए थे, जिसके साथ Prithvi Shaw भी जुड़े हैं। कैफ ने कहा है कि शॉ को domestic cricket में जाकर रन्स बनाने चाहिए और अपने basics पर काम करते रहना चाहिए। कैफ ने हिंदुस्तान टाइम्स से बात करते हुए कहा, Prithvi Shaw अभी काफी युवा हैं, उनके साथ ही भारतीय टीम में इस वक्त बहुत सारे ओपनर्स हैं। वहां पर शुभमन गिल हैं, Mayank Agarwal हैं, KL Rahul हैं, Rohit Sharma हैं। हाँ, वहां पर मुकाबला तो है, लेकिन अगर मैं शॉ की जगह होता तो मैं डोमेस्टिक सर्किट में वापस जाता। वो मुंबई की टीम को वहां पर लीड भी कर रहे हैं, जो कि फाइनल्स में इस वक्त मौजूद है। Prithvi Shaw को भारत के लिए आखिरी बार साल 2021 में मौका मिला था, जब भारत की जो प्रमुख टीम है वो इंग्लैंड दौरे पर थी और दूसरी टीम को श्रीलंका भेजा गया था T20 series खेलने के लिए। व्हाइट बॉल क्रिकेट की वहां पर सीरीज थी। कैफ ने इसी बातचीत में आगे बताया, पृथ्वी को वापस जाना चाहिए, रन्स बनाएं, उनके पास वापसी के लिए अभी बहुत सारा समय है। मैंने उनके साथ काम किया है, उनके पास स्किल्स के साथ साथ X-factor भी है। उन्हें जब भी भारत के लिए खेलने का मौका मिलेगा वो तगड़ी वापसी जरूर करेंगे। लेकिन जैसा मैंने कहा, भारत के पास इस वक्त बहुत सारे अच्छे प्लेयर्स हैं, इसलिए उन्हें आने वाली सीरीज के लिए मौका टीम में नहीं मिल पा रहा। कैफ ने Team India में चुने गए राहुल त्रिपाठी की भी तारीफ की। उन्होंने कहा कि त्रिपाठी ने लगातार IPL और डोमेस्टिक सर्किट में रन्स बनाए हैं। कैफ ने कहा, जब मैंने सुना कि त्रिपाठी को Team India में चुन लिया गया है तो मैं काफी खुश हुआ, क्योंकि वो उन चुनिंदा खिलाड़ियों में से एक है जिन्होंने डोमेस्टिक और IPL दोनों में बढ़िया प्रदर्शन किया है। चाहे केकेआर हो या एसआरएच, वो कमाल के बल्लेबाज हैं। जिस तरह से वो गेंद को हिट करते हैं वो कमाल हैं। नंबर तीन पर आकर वो स्पिन और तेज गेंदबाजों को अच्छे से खेलते हैं। मुझे उम्मीद है उन्हें खेलने का मौका जरूर मिलेगा। आयरलैंड के खिलाफ सीरीज के लिए Rohit Sharma, विराट कोहली और जसप्रीत बुमराह सभी को आराम दिया गया है। ऐसे में हार्दिक पंड्या की कप्तानी में आयरलैंड दौरे के लिए सत्रह खिलाड़ियों की टीम चुनी गई है।
भारत और आयरलैंड के बीच दो टी मुकाबले 26 और 28 जून को खेले जाएंगे। अब देखना होगा कि इस टीम में किन युवा खिलाड़ियों को मौका मिलता है। अगर आपको क्रिकेट और बाकी खेलों से जुड़े ऐसे ही वीडियोस चाहिए तो आप हमारे चैनल Lallantop SPORTS को सब्सक्राइब कर सकते हैं, जिसका लिंक हमने डिस्क्रिप्शन बॉक्स में डाल दिया है। साथ ही साथ अगर आपको खेलों से जुड़े इंस्टेंट अपडेट चाहिए तो आप हमारे फेसबुक, इंस्टा और ट्विटर को भी फॉलो कर सकते हैं। वहां पर लगातार हम खबरों से जुड़ी जानकारियां ट्वीट और शेयर करते रहते हैं। शुक्रिया।